Archana's Veg Pakshala में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। डोसे खाने हैं, लेकिन दाल चावल तो भिगोए नहीं तो कोई बात नहीं। तो आज हम बनाते हैं ब्रेड से डोसे। ये डोसे बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं, पता ही नहीं चलता कि ये आपने ब्रेड से बनाए हैं। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं ब्रेड से डोसे। हमने पाँच ब्रेड के स्लाइस ले लिए हैं और इसको हमें एकदम बारीक पीसना है। या तो आप हाथ से ही इसको अच्छी तरह से मसल मसल के इसके टुकड़े कर लीजिए, या फिर इसको मिक्सी में पीस लीजिए या चॉपर में। तो मैंने इसके हाथ से टुकड़े किए और चॉपर में इस तरीके से डालकर इसका एक बारीक सा चूरा बना के हमें तैयार कर लेना है। तो पहले ब्रेड का चूरा बनाना बहुत ज़रूरी है, तो चॉपर में डालकर इस तरह से एकदम महीन चूरा कर देना है इसका। ये एकदम परफेक्ट है। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें हम नमक डालेंगे। एक चम्मच भर के हमने इसमें नमक डाला हुआ है और जो ब्रेड का चूरा किया था हमने, वो सारे चूरे को हम इसमें डाल देंगे और एक कप हमें इसमें दही डालना है। जिस कप से हम दही नाप रहे हैं बिल्कुल वही कप से हमें रवा लेना है। तो एक कप हमने दही लिया है, दही खट्टा नहीं है ज़्यादा, और एक कप हमने रवा ले लिया है। अब इसमें जो बारीक वाली सूजी ली है, सूजी और रवा एक ही है, तो बारीक वाली सूजी ली है तो उसी कटोरी से हमें दो कटोरी भर के गर्म पानी इसमें डाल देना है। और गर्म पानी डालेंगे तो सूजी थोड़ी फूलती है, इसलिए हमने इसमें गर्म पानी डाला है। और इसको हम अच्छा बारीक पीस लेंगे जैसे हम डोसे का पीसते हैं। तो देखिए, इसे हम अच्छी तरह से चेक कर लेंगे ये डोसा का जैसा पतला बैटर बना है या नहीं। और अब हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच से कम बेकिंग सोडा और इसको एक बाउल में शिफ्ट कर लेंगे और इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है। मिक्स करते समय हमें पता चल जाता है कि ये डोसा का जैसा पतला बैटर बना है या नहीं। नहीं है तो इसमें हम थोड़ा सा नॉर्मल पानी मिलाकर इसे परफेक्ट डोसा बैटर जैसा बना लेंगे। अब डोसा बनाने के लिए हमने तवे को गर्म करने के लिए रख दिया है। तवा जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डोसे का बैटर डालेंगे। यदि हमें बड़े डोसे चाहिए तो बैटर ज़्यादा डालना पड़ेगा और छोटे छोटे डोसे चाहिए तो बैटर कम डालेंगे। तो मैंने दो चम्मच भर के बैटर फैला दिया क्योंकि यही साइज़ के मुझे डोसे बनाने हैं। और जब अच्छी तरह से गोल फैल जाएगा तो अब हम इसको किसी थाली से कुछ देर के लिए इसको ढकेंगे। ज़्यादा देर के लिए नहीं ढकना है, नहीं तो ये जल जाएगा। अब थोड़ी ही देर में इसको उठाकर देखेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि ये एक साइड से अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है, कलर दिखने लगता है। तो हम यहाँ पर बटर लगा देंगे क्योंकि बटर से टेस्ट अच्छा आता है। आप चाहे तो तेल भी लगा सकते हैं। अब हम इसको पलट देंगे दूसरी साइड से ना, तो अब ये दूसरी साइड से भी कुछ ही देर में अच्छी तरह से फ्राई हो जाता है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे। इसको बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, फटाफट बनते हैं, क्योंकि ब्रेड एकदम से जल्दी से कलर आ जाता है ना ब्रेड से। अब दूसरा बैटर फैलाने से पहले तवे के टेम्परेचर को हमें नॉर्मल करना है, तो उसके लिए टिश्यू मैंने गीला कर लिया है और इसको तवे के टेम्परेचर को नॉर्मल कर दिया है। आप चाहे तो पानी के छींटे डालकर कपड़े से पोंछकर भी तवे के टेम्परेचर को नॉर्मल कर सकते हैं। अब दूसरे बैटर को तवे पर गोल गोल फैला दिया है। आप चाहे तो इसे भरवा डोसे भी बना सकते हैं, मसाला डोसा होता है ना वो बना सकते हैं, मैसूर मसाला डोसा का जो मसाला होता है वो भी इसमें फैला सकते हैं। आप ओनियन उत्तपा टाइप भी बना सकते हैं, किसी भी तरह का डोसा आप बना सकते हैं। तो बस उस इसी तरह से हमें सारे डोसे बनाकर तैयार कर लेना है। ये डोसे में मैं मसाला लगाऊंगी। आलू का मसाला मैंने पहले से बनाकर रखा हुआ था, तो बस कुछ सादे डोसे बनाऊंगी और कुछ मसाला डोसा। तो इस तरीके से मैंने मसाला फैला दिया है और बस इसको हम एक साइड से जैसे ये पक जाएगा मसाला फैलाते हुए इसको हम समेट देंगे। आप चाहे तो उसको दबाइए या ऐसे ही इसको निकाल दीजिए, फटाफट डोसे तैयार हो जाते हैं। बिल्कुल भी झंझट नहीं है इसको बनाने में। तो बस इसी तरह से पाँच ब्रेड से कम से कम हमें सात या आठ बड़े डोसे बनकर तैयार हो जाते हैं। पाँच मैंने ब्रेड स्लाइस लिए थे और सूजी ली थी। बस इसी तरह से सारे डोसे बनकर फटाफट से हमारा ब्रेकफास्ट तैयार हो गया है। देखिए इसे बनाना कितना सरल है, न दाल भिगोने का झंझट, न हमें चावल भिगोना है, बस बिना दाल चावल के डोसे बन गए। इन्हें नारियल की चटनी और मसाला डोसा की जो मसाले वाली अंदर आलू की स्टफिंग होती है वो साथ में सर्व कीजिए। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये नाश्ता, आप इसे ज़रूर बनाइए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक अपना खूब खूब ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you.